सो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग फाइनली शौमी ने अपनी Redmi Note 13 सीरिस के तीन नए फोंस को आज पाकिसान की मार्केट में लूँच कर दिया आप लोग को मेरी वीडियो देख रहे होंगे यहां तो शौमी ने इस फोंस को लूँच कर दिया होगा यहां पी यह लूँच होने वाले होंगे शौमी की तरफ से इन सीरिस के अंदे सबसे पहला फून Redmi Note 13 देखने को मिल जा है इसके पौरे में एक dedicated वीडियो में ने पहली अपने चैनल के अपर बनाई यह अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो मैं आप लोगों को recommend करूँगा कर जाके वीडियो जरूर देखे पकिसेन की market में 4G ready launch के अगिया है बत इंटरनेशनल मार्केट में यह वरला फ्वोन 5G processor के साथ लोगों किया एक्जेक्ट आइडिया तो नहीं है क्योंकि आज ही लॉंच हो रहा है तो अगर जुही प्राइजिस अनाउंस होगी मैं आप लोगो कुमेंट सेक्शन के अंदर पिन कर दूँगा वैसे एक्सपेक्टेशन आ रही है कि वहला फून कुछ सतर हजार के कही प्राइस टाक के अं जिसके अंदर आपको एच डिस्प्लेई वाला फून वह भी नोट सीरीस के अंदर देखने को मिलने वाला है तो आज हम इसी फून के बारे में डीटेल में आप लोगो को बताने वाले है कि क्या स्प्सक्राइशन दी गई गई इस फून के अंदर क्या लगा गया है कि यह जो ही फून है जो के इंटरनेशनल मार्क के अंदर लोगो किया है सब चीजों को डीटेल में डिसकस करेंगे और इससे पहले अगर आप मैंसे किसने भी हमारे से लोगो को सब्सक्राइब कर लो जो ही सब्सक्राइब करोगे नोटिफिकेशन आइकन चो होजएगा उसको बा इन फून के बारे में आप लोग क्या क्या जाना चाते हैं ताके उनकी क्यूरिस भी आप लोग के साथ कवर कर रहा हूं अन्बोक्सिंग ना करों बल्के क्यूरिस के भी आंसर दूँ सबसे पहले तो रेड्मी नोट 13 प्रो प्लस के आप लोग डिस्प्ले को देखें इस फ दूल्बी वीजियन के सपोर्ट भी आप लोग को प्रोवाइट की गई हैं इस फून के अंदर आप लोग को गुरिला गलास विक्टर्स की प्रोटेक्शन रेखने को मिलती है फून काफी ज़दा सॉलिड स्पेक्स के साथ आरे है यही वजह है कि यह वाला फून काफी प्रोटेक्शन के वजह से आपको काफी ज़दा स्मूथ फील आने वाली और एच दिस्प्ले से तो वैसी एक्सपेक्स पेनिर्स काफी ज़दा अमेजिंग होने ही वाला है फून के आप लोग डिजाइन को देखें तो काफी खुबसूरत फून का डिजाइन आप लोग को बेंके देखने को मिल जाती है फोन की बैक के लगाइगे एक गाएन अमेंके फोन के खाशने il पिक्जल का है, फोन AMOLED डिस्प्ले होने की वज़ा से इन डिस्प्ले फिंगर्प्रिंट्ट पिन स्कैनर की स्पोर्ट के साथ है अब Redmi users काफी दीर से वेट कर रहे थे कियार कब ये अपनी series के अंदर हमें इन-display fingerprint scanner की support प्राइट करेंगे हर series के अंदर expect के जाता था वो अपने phones के अंदर side model fingerprint scanner की support प्राइट करेंगे अब Redmi Note 13 Pro and Redmi Note 13 Pro Plus दोने ही phones के अंदर आपको in-display fingerprint scanner की support दे दी गई है इसी तरह phone के अंदर आपको 8GB RAM दी गई है साथ 256GB की storage दी गई है media tech का Dimensity 7200 का processor जो के 4nm पर fabricated है एक काफी powerful chipset इस phone के अंदर लगाया गया है फोन के अंदर आपको Android 13 की support मिल जाती है MIUI 14 देखने को मिल जाती है जो के अपने असाथ काफी amazing features आप लोगों को provide करती है इस phone के अंदर आपको काफी तगड़ी performance देखने को मिलने वाली है games के लेंगे काफी enjoy करेंगे इस phone के उपर क्योंकि इस phone के अंदर गुला-गला स्विक्तिल्स की protection से आपको smooth feel आएगी एक curved AMLO display होने के वाज़े से आपको bezel-less experience देखने को मिल रहा होगा साथ HDR10 की वाज़र से clarity भी मिल जोगी तो काफी मज़ेदर phone होने वाल है and personally मैं काफी तर excited हो इस phone को test out करने के लिए इस phone के अंदर आपको 5000 mAh की battery दीगी है जिसको charge करने के लिए phone के अंदर आपको 120W की fast charging की spot भी मिल जाती है फोन के अंदर आपको type C की connectivity देखने को मिल जाती है and इस phone के अंदर कोई भी 3.5 वाल ओडिजेक नहीं देखने को मिलता क्योंकि फोन को थोड़ा slim रखने की कोशिश की किए यही वज़ा है कि यह वाला phone 3.5 वाले के साथ नहीं आता यह वाला special question है Redmi के इस Note 13 Pro Plus की इसके बारे में आप लोग हमारे से इसके unboxing की video में इंदर क्या जाना चाहते है comment section में ज़रू बताएगा and सबसे पहले किस phone के unboxing की video चाहिए यह भी comment section में ज़रू बताएगा मिलते हैं आप से इन में से किसी एक phone के unboxing की video के साथ